हेलो फार्मसिस्ट वेलकम बेक टो नोट्स कार्ट कैसे आप सभी लोग आयोग आप सभी बहुत अच्छोंगे तो आज हम बात करने वाले हैं डी फार्मा सेकिंडियर के एक नए सब्जेक्ट की जिसका नाम है हॉस्पिटल एंड क्लिनिकल फार्मसी फॉर्स चेप्टर से इतने भी टॉपिक इसमें आते हैं सभी की बात करेंगे हमारे जो नोट्स है इस पर्टिकुलर चाप्टर के वो आपको हमारी वेबसाइट नोट्स कार्ट पर मिल जाएंगे जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आवलेबल है तो आप वहार पे जाके अपने नोट्स डाउलोड कर सकते हैं या अगर आप अपने नोट्स खुद से बनाना चाते हैं तो फॉन्ट पर पने कौन कवह करने हैं तो हम जो फंस्ट है जो हमारा हौश्पिटल एंड क्लिनिकल फामेसी वो दो पार्ट्स में डिवाइड है फॉर हॉस्पिटल फामेसी और सेक scope, national and international scenario, organizational structure, professional responsibilities, qualification, experience requirement, job specification, workload requirement and inter-professional relationship. Next, हम बात करने वाले हैं, good pharmacy practice, GPP in hospitals. Next, hospital pharmacy standard FIP, BASEL statement, AHSP, introduction to NABH, acidation and role of pharmacist. देखें, यह जो particular subject है, यह आपका कहें, कि अगर आप एक बार अच्छे से समझ लेते हैं, तो आप अपनी language में भी लिख सकते हैं. ज़रूरी नहीं है, कि जो यहाँ पर language यूज की है, वो ही आप यूज करें. एक बार आपको यह particular जो subject है, जो topic से वो समझ आ जा जाएं, तो आप अपनी language में खुद से लिख सकते हैं. Hospital and clinical pharmacy जो subject है, वो बहुत easy है, बट अगर आपको अच्छे से समझ आता है, आ जाता है तो. सबसे पहले हम बात करने वाले हैं, hospital and clinical pharmacy में, part first की, जिसमें हमें बात करने है hospital. Hospital एक ऐसी term है, एक ऐसी जगह है, जहाँ पर आज के time में हम सभी ने क्या किया है, survey किया है, हम लोग गए भी होंगे, बट हमको इसको क्या करना है, एक proper term में लिखना है, एक proper language में लिखना है. तो hospital क्या है? hospital एक ऐसी जगा है जहां पर क्या होता है? treatment होता है या फिर diagnosis होता है disease का by the help of expert doctor यानि कि जो hospitals होते हैं hospital में बहुत सारे employees होते हैं जैसे कि doctor हो गया, nurse हो गया compounder हो गया, pharmacist हो गया तो hospital क्या होता है? एक ऐसी जगा है? जहां पर क्या होता है? patient का treatment होता है patient को अगर कोई भी विमारी होती है तो उसको इलाज कराते है with the help of doctor चीक है? तो hospital क्या है? एक organization है देखे, organization क्यों बोलेगे? क्योंकि खाली doctors अगर इसमें टम आती है तो doctor एक doctor से पूरा organization नहीं मनता है जैसे अगर simple सी बात की जाए जैसे college में भी क्या होता है college में भी बहुत सारे department होते है उनको मिला के क्या बनता है एक पूरा का पूरा organization बनता है ऐसे ही क्या होते है hospital में भी doctors अगर खाली doctor है तो आप उसको hospitals नहीं बोल सकते या फिर आप उसको organization नहीं बोलोगे organization वो होते है जहाँ पेशेंट हो doctor हो pharmacist हो nurse हो यानि कि अलग-अलग department हो उसको हम क्या बोलेंगे organization तो hospital क्या है एक organization है जो mainly एक particular क्या है scientific specialized equipment जहाँ पे हूँ या फिर जहाँ पे क्या है कि particular जो team है वो trained हो और अच्छे से क्या करे अपने functions को regulate करे ठीके hospitals जो word है वो सबसे important है कहां से आया था latin word से आया था जिसका जिसका जो meaning है वो क्या hops के word से आया था ये ठीके जिसका मतलब क्या होता है host या फिर guest या फिर hotel ठीके hospitals में भी क्या होते है जो बिमार लोग होते है जो बिमारी से जूज रहे हैं वो लोग होते है वो क्या करते है वहाँ पे आते हैं अपना treatment करवाते हैं stay करते हैं और चले जाते हैं बट उसमें hospitals का का काम क्या होता है कि वो क्या करे उनको host as a guest as a hotel की तरह वो क्या करें ट्रीट करें उनका treatment करें उनको diagnosis करें जो medicines उनको देनी है वो दे तो ये क्या है hospital जो word है वो कहां से आया था Latin word से आया था जिसका first meaning क्या होते होप्स ठीक होप्स का क्या मतलब है यहापे host guest या फिर hotel उसके बाद फिर एक ठीक है या तो आप इसको क्या बोलते हो rest house बोल सकते हो क्योंकि definitely इसी बाते दिखे जो patient होते हो उनके लिए rest house ही होता है ठीक है travelers या फिर night shelter बोल सकते हो या फिर hospitality बोल सकते हो guest के लिए hospitality का मतलब होते है कि अगर हमारे organization में कोई guest आते है कोई बहार से member आते है कोई person आते है और हम उनके क्या करते हैं एक देखरे करते हैं ठीक है उनके खाने पीने का ध्यान रखना तो definitely इसी बात होस्पिटल्स में आप क्या करोगे medicines का ध्यान रखोगे उसके comfort का ध्यान रखोगे ठीक है तो वो सारे की सारे चीज़े किसमें आती है hospitality में आती है यानि कि hospitals क्या है एक काफी बड़ा organization होता है जो बहुत सारे department से मिलके बना होता है इसमे mainly क्या होता है patient आते हैं अपना treatment कराते है diagnose कराते हैं by expert doctor pharmacist nurse सारे इसमें included रहते हैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ doctor doctor रहते है एक पूरी team रहती है जो पहले से ही क्या होती है trend होती है पहले से ही उनको सारी चीज़े पता होती है कैसे किसका इलाज करना है और यह कहां से आया था latin word से आया था जिसका first meaning क्या होता है hops होता है एक other word से भी इसको derived किया गया था जैसे कि hospital जिसका मतलब क्या होते है rest house या फिर traveler या फिर night shelter या फिर आप इसको क्या बोल सकते हो hospitality बोल सकते हो next हम बात करने वाले है function of hospitals तो definitely सी बात है functions क्या होते है hospitals के यह तो बहुत सारी common सी चीज़े है जो आपको पता भी होगी बट एक proper language में हम इसको कैसे maintain करेंगे वो पढ़ लेते हैं तो सबसे पहले जो हमारा function आते है सबसे पहले तो हमारा function आते है कि जो हमारे patients होते हैं वो hospitals में जाते हैं अपनी बिमारी को ठीक कराते हैं या फिर जो injured patients होते हैं जाते हैं और अपनी बिमारी को ठीक कराते हैं तो यानि कि hospitals का काम होता है take care of sick and injured patient यानि कि जो बिमार पेसेंट है जो बिमार बिमारी से जूज जाएं किसी भी बिमारी से जूज जाएं जो injured patient है उनके क्या करना take care करना उसके पाद फिर next promote good services to patient getting relief from disease and pain यानि कि एक hospital का काम है कि वो क्या करें अच्छी service provide करें promote करें अच्छी service को जिसकी वज़े से जो patient है वो अपनी बिमारी से relief करें या कि अगर उनको कोई disease या pain होता है तो उससे क्या करें उनको अराम मिलें next storing and keeping up good health of community देखें community की अगर तो इसमें भी क्या है कि जादर से जादर जो community है जो लोग है ठीक है उनकी health को अच्छे से अच्छा maintain करके रखें store करके रखें ये hospitals का काम होता है उसके बाद children, programmer, people education जादर से जादर लोगों को educate करें अगर कोई बिमारी आती है तो ये भी hospitals के employees का काम होता है कि जहाँ जो वहां की surrounding जो भी वहां पे surrounding surrounding क्या है लोग है ठीक है उनको क्या करें educate करें उस particular disease के बारे में inform करें aware करें और जितने भी educated related program चल रहे हैं उनको भी क्या करें promote करें ठीक है next इसमें आता है primary function is to take care of inpatient and outpatient ठीक है तो जो hospitals का main primary functions होता है वो क्या होता है inpatient और outpatient को ठीक करें उनकी care करें ठीक है inpatient और outpatient का क्या मतलब होता है outpatient वो होते हैं जो जिसको अगर किसी person को कोई बिमारी हुई है उसने doctor से दवाई ली है और उसके बाद वो अपने घर चला जाता है जबकि inpatient वो patient होते हैं जो hospitals में क्या करते हैं admitted किये जाते हैं तो यानि कि hospitals का जो काम है जो primary functions है वो inpatient और outpatient की health को अच्छे से maintain करके रखना है नेक्स्ट हमारा आते है hospital pharmacy नेम से define हो रहा है pharmacy का मतलब क्या होते है जहां पर हमारा जो medicines है वो रखी जाती है store की जाती है ठीकि वहाँ पर क्या होते है pharmacy store है जो उनको patient को देता है और ये भी बताते हैं कि आपको किस time कौन सी medicines को use करना है तो आपको पता हो अगर general क्योंकि आप second year के student है कि जो हमारी pharmacy language होते है उसमें medicines को drug बोला जाता है तो जितना भी drug हमारी बनाने से लेके बनाने से लेके manufacturing से लेके market में आने तक और उसके बाद वो medical store पे या किसी अधर pharmacy पे जाने तक और उसके बाद वो कहा जाती है patients के पास जाती है वो सारा का सारा किसमें include होता है pharmacy में include होता है अब hospital pharmacy यानि की hospital से जो relate करती है pharmacy जहाँ पे medicines दी जाती है जहाँ पे compounding होती है जहाँ पे storing होती है वो सारा किसमें आते hospital pharmacy यहाँ पे हम medicines को manufacture करने की बात नहीं करेंगे क्योंकि जो मैनुफेक्ट्र होते हैं वो फामिसी कंपनी में होते हैं जब जो मैडिसेंस बन जाती हैं मार्केट से वो कहां पर आ जाते हैं फामिसी में आ जाते हमें उस कंडिशन के इसमें बात करनी है तो जो होस्पिटल फामिसी होता है ये भी क्या है healthcare services का एक part है जिसमें mainly art practice होती है और ये एक type का profession है जिसमें store से लेके यानि preparing, storing से लेके किसी भी medicines की, किसी भी drug की dispensing तक ये किसमें क्या रहता है involvement रहता है, including रहता है ठीके, तो pharmacy में preparing से लेके storing से लेके dispensing तक का include रहता है यानि कि या फिर आप इसको बोल सकते है कि जो hospital pharmacy होता है वो क्या है, एक particular center है medical device है जो किसके थूर होता है store होता है, dispensing होता है बट किसके थूर होता है healthcare professionals के थूर होता है ठीके, healthcare professionals के थूर होता है patient की safety के लिए उनकी safety के लिए effective use के लिए efficient use के लिए इसमें होता है next जिसमें आता है hospital pharmacy के एक अलग से definition भी है जिसको आप use कर सकते हो hospital pharmacy जो होता है एक pharmacy को field है ठीके, जिसमें mainly के आते है बहुत सारे medical center include होते है जैसे कि hospital में भी हो सकता है hospital pharmacy outpatient clinic भी हो सकते है जैसे कि जो बहार market में medical store खुले रहते है या फिर drug dispensive facility भी हो सकती है poison control center भी हो सकता है वहाँ पे भी यह हो सकता है pharmacy drug information center में भी हो सकता है या फिर residential care facility भी choose हो सकती है यानि कि यह बहुत सारे centers है जहाँ पे medicines रखी जा सकती है और जहाँ पे जो medicine से जो drug है वो store की जाती है patient को दी जाते है उसको हम बोलते है pharmacy चीक है तो आप इसमें अपनी language में लिख सकते है जैसे भी आपको suitable लगे बस आपको समझ में आना चाहिए यह जो particular profession है चीक है यह जो particular profession है यह mainly क्या है medicine से related है चीक है इसमें हमें doctor से कोई मतलब नहीं होता है इसमें हमें क्या है medicine doctor का काम होते है सिर्फ और सिर्फ क्या prescription करना आप अगर normal में जाते भी वो आपने देखा भी होगा hospitals में कि mainly क्या होते है आप अपनी विमारी doctor को बताते है doctor से फोर सिर्फ क्या करता है prescription लिखके देता है उसके बाद आप medical यानि कि उसके बाद आप pharmacy पे जाते है वहाँ पे जो pharmacist होता है on duty वो आपको क्या करता है जो भी doctor ने prescription लिखा है उन medicines को देता है चीक है उसके बाद आपको बताते है कि ये किस टाइब से आपको यूज करनी है और dispensing का मतलब ही होता है कि medicines को बताना कि कौन सी medicines आपको morning में लेनी है evening में लेनी है या फिर night में लेनी है और कितनी quantity में लेनी है ये सारी कि सारी चीज़े कौन करता है pharmacist ही करता है तो यानि कि आप कह सकते हैं कि जितना important role एक patient के लिए doctor का होता है उतना ही जो important role है वो एक pharmacist का भी होता है चीक है तो ये जो एक particular profession है जिसमें क्या होता है mainly choosing, preparing, storing, compounding and dispensing medicines होती है यानि कि जो हमारा hospital pharmacy है या फिर आप बोल चाक्ते हो क्योंकि जो हमारा pharmacy profession है इसमें prepare से लेके और जो हमारा medicines है वो हमारे patient तक का जाने तक patient के पास जाने तक का जो suffer होते हैं जो moment होते हैं जो process होते हैं वो सब किसमें include रहता है pharmacy में include रहता है चीक है ये आपको इसमें ध्यान रखना है choosing से लेके choose करेंगे क्योंकि हर बिमारी के लिए हर medicines अलग-अलग होती है choose से लेके prepare से लेके store से लेके compounding से लेके dispensing तक का जितना भी process होता है वो इसमें include रहता है चीक है mainly उसके बाद another important area is to provision of advice to both patient and other health professionals about the safe and effective use of medicines definitely सी बाद है जैसे मैंने अभी बता है कि जो pharmacist को रोल होता है वो भी अपने आप में बहुत जादा important होता है ठीक है तो यह चाहे outpatient है चाहे inpatient है दोनों के लिए क्या होता है बहुत जादा important area होता है ठीक है उनको particular उनकी जो safety है उनका जो use है effective use है medicines का वो depend करता है health professionals पे यानि कि जितने भी हमारे health professionals होते है वो patient के safety medicines का effective use पे क्या करते है जादा काम करते है ठीक है तो जो भी हम medicines देते है वो हम क्या करते है disease के according देते है और जितने भी हमारे health professionals होते है वो patient के safety को ध्यान में रखते हुए, जल्दी से जल्दी अच्छे से उनका जो particular effect है वो जल्दी सो हो, जिके उनकी जो बीमारी है वो जल्दी से खतम हो, इन सारी की सारी चीजों को नजर में रखते हुए तभी वो क्या करते हैं, उनका treatment करते हैं, तो ऐसा नहीं है कि doctors इफ treatment कर रहे हैं, pharmac भी कही न कहीं involve उसमें रहते हैं, according उनको क्या करता है सेव करता है जी के inventory का क्या मतलब है आगे आप पढ़ोगे भी आपके उसमें आएगा चप्टर में inventory control तो inventory control का मतलब अगर मैं आपको अभी यहाँ पर detail में ना जाके अपना एक short term में बताऊ तो inventory control का मतलब होता है अपना जो hospital pharmacy है जो आपकी pharmacy है उसको maintain करके चलना जैसे कि हम घरों में क्या होते हैं घरों में हम समान को बिल्कुल set करके चलते हैं आप अपने घर में समान को क्या है set करके चलते हैं आपको पता होते कि आपकी home में आपके घर में कौन सी चीज कहां पे रखी है that is called inventory ठीक है क्योंकि आपने खुद से रखी है अपने हाथों से रखी है सेम ऐसे ही होते हैं कि जितने भी जितने भी ड्रॉक्स जितने भी आइटम्स फार्मिसी में receive होते हैं उनको maintain करके चलते हैं रखे as inventory control ठीक है उसके बाद second इसमें आता है definitely से बाते हैं कि नार्कोटिक ड्रॉग और एलकोहल जितने भी आते हैं आपके फार्मिसी में उनका data receiving का भी और issue का भी जितने आपको वे उनका भी data maintain करके रखना है और जितने आपने issue के उनका भी data maintain करना होता है even इसमें दो ही drugs यूज नहीं होती है नार्कोटिक अलकोल इसमें आपके medicine आपके particular pharmacy में जितने भी medicines include है जिके उनका आप proper data रखते हो यानि कि आपको proper data रखना पड़ेगा चाहे वो receiving का हो या फिर issue का हो तो यहां पर एक आपको मैंने just second point में बताया है कि नार्कोटिक और एलकोहल ब्रॉग का जो data होता है उसको record होता है उसको maintain करके चलना है receiving का भ parasitamol भी देते हो या फिर आप ibubrofen भी देते हो किसी patient को तो उसका भी data आपको रखना है कि कितना आपको receive हुआ था और कितना आपने issue किया next में आता है packaging of medicines drug and labeling container यानि कि जब भी कोई pharmacy में medicines आती है तो आप उसको check कर ले proper कि proper packaging है या नहीं है ठीके labeling proper है कोई ऐसा container तो नहीं ह next उसमें आता है it discuss about the drug related information with the medical staff, residents, nurse, healthcare team and patient यानि कि जितनी भी medicines आती है ठीके तो आप क्या करेंगे जितनी भी drug related information है वो आप अपने staff को देंगे ठीके जितनी भी nurse वहाँ पे हैं आप उनको देंगे healthcare team है जितनी भी उनको देंगे और साथ के साथ patient को भी जितनी भी drug related information है वो देंगे next उसमें आता है it participate in minimizing the incidence of illness ठीके जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आप बीमारी को कम कीजिए ठीके journal health को क्या कीजिए improve कीजिए population की जिससे क्या है environment अच्छा बना रहे next हम बात करने वाले objective of hospital pharmacy service यानि की कौन-कौन से objectives रहते हैं तो first तो यही है कि यह क्या करता है professional working environment को maintain करके रखते है professional working environment का क्या मतलब है कि जितना भी related hospital से related चाहे वो patient है जो है वहाँ पे काम करने वाले employees है चीके तो उनको maintain करने में help करता है चीके उसके बाद जितना भी hospital का objective से main hospital का जो objective रहता है वो यही रहता है कि patient को जल्दी से जल्दी वो ठीक कर सके तो उन सारी चीजों को क्या कर सकता है maintain करके रखता है second इसमें है यह क्या करता है mainly right to medicines देता है right patients को right time पे देता है चीके right quantity में देता है और minimum cost में देता है क्योंकि जरूरी नहीं है कि हर कोई patient high cost medicine को survive कर सके third इसमें आता है कि क्या करता है जितने भी हमारा pharmacy के rules जो हमारा therapeutic committee होते हैं उनके rules को यह क्या करता है follow करता है participate करता है जिसकी वजह से awareness आगे proceed हो सके चेके इसके बाद interact करता है cooperate करता है coordinate करता है जितने भी department होते हॉस्पिटल्स के उनके साथ next इसमें आता है यह patients क्या करता है Counseling Center भी आप इसको बोल सकते हो क्यों कि ये क्या करता है करते जितने भी कोस्चंटमप्स होते उनको भी ये सुघ करता है ओंप तो इसको भी queries हैं उनको proper तरीके से क्या कर सकते है solve कर सकते हैं नेक्स इसमें आता है scope national and international scenario यानि कि hospital pharmacy के क्या scope है national and international scenario के according चीके तो अगर इंडिया के मैं बात करूं तो investigation के according देखा गया है कि जो जितने भी इंडिया में drug specialist हैं उनकी अगर yearly income की बात की जाए तो बहुत कम है just around two eight five four dollar के something जबकि वहां का जो drug specialist का जो level है वो पूरा proper fulfill हो चुका है ठीके fulfill है ऐसा नहीं कि वहां पर कोई requirement है या वहां पर कोई need है अगर आम तोर पे हम पाकिस्तान और इंडिया की बात करें तो जो वहां पर drug store है अगर उनका हमें जो level है वो एक normal level पे लाना है तो हमें well being framework के according काम कर करना पड़ेगा ठीक है South Africa के अगर मैं बात करूं तो वहां का जो drug specialist का number है वो है 14,124 जबकि उसमें से 43% यानि कि 6073 जो वहां पर pharmacies हैं वो community pharmacy के according work करती है यानि कि community pharmacy पर work करती है तो यह जस्ट एक सिनारियो है national और international में नेक्स्ट यहां पर जो आपको यह शो हो रहा है table यह क्या है national international ratio है ठीक है यानि कि अगर hospital pharmacy की बात की जाए तो nationally कितना scope है और internationally कितना scope है तो first इसमें है country name, second इसमें total number registered of pharmacist आपको यह बात पता होगे कि जब आप defarma कर चुके होंगे उसके बाद PCI का registration होता है उसके बाद ही फिर यहां पर है number of community pharmacist यानि कि इन में से कितने ऐसे community pharmacist है फिर यहां पर है number of community pharmacist या फिर drug store ठीक है average annual income of pharmacist तो यहां पर जो इस table में show किया गया है यह एक scenario है ठीक है एक around average का scenario है जैसे कि पाकिस्तान है इंडिया है South Africa है, Malaysia है और Hong Kong है जैके तो आपको जो भी दो या तीन जितने भी आपको example ठीक लगे आप उतना कर सकते हो total number of register में आपको बताने कि पाकिस्तान में around around total number of register कितने हैं, इंडिया में कितने हैं, South Africa में कितना है, Malaysia में कितना है और Hong Kong में कितना है उसके बाद फिर आपको बताना है number of community pharmacist यानि कि कितना आपके किया है, pharmacist है, include है, चेके उसके बाद फिर आपने बताना है कि drug store कितने हैं, वो आपको बताना है उसके बाद average income यानि कि annually कितना कमा लेते हैं, pharmacist वो आपको यहां पे mention करना है तो आप दो या तीन भी लिख सकते हो, as a example के थूँ आप लिख सकते हो इसमें, चेके तो यह proper क्या है, यह एक ऐसा scenario होई जो nationally है और internationally है नेक्स्ट टॉपिक की हम बात करने वाले है, organizational structure of hospital pharmacy, यानि कि यह जो pharmacy है, यह जो हम pharmacy की बात कर रहे हैं, यह कोई market में pharmacy नहीं है यह hospital में जो pharmacy होती है, जहाँ पर medicine store होती है, जहाँ पर pharmacist होती है, वहाँ की हम बात कर रहे हैं तो आपको इसमें बताना है कि अगर hospital pharmacy आप खोलते हो, तो उसका organizational structure कैसे होना चाहिए, देखे यह बात आपको पता होगी कि अगर हम कहीं भी, जहें market में हम open कर रहे हैं, जहें हम hospital में pharmacy open कर रहे हमें, हमें जो infrastructure बनाना है, वो PCI के according बनाना है, यानि कि pharmacy counseling of India के according ही बनाना है structure कैसा होना चाहिए, तो सबसे पहला आता है कि location, location कैसे होनी चाहिए, hospital pharmacy की, तो सबसे पहले जो pharmacy आप open करते हो, वो एक तो कहां पर होना चाहिए, ground floor या फिर first floor पर situated होना चाहिए, जिसकी वज़े से आप जल्दी से जल्दी क्या कर सके, जितनी भी services हैं, वो departmental या फिर nursing station प होते हैं, यह हम पढ़ेंगे, पर यहाँ पे, जो इस पतल्दा है, यहाँ पे मतलब है, जो pharmacy है, चीक है, तो hospitals, जो बड़े-बड़े hospitals होते हैं, उसमें क्या होते हैं, जैसे department होते हैं, अलग अलग टीक है, नियो नेटल डीपार्टमेंट होता है, आ आई सी यू के अलग-अलग nursing station होते हैं, जहां पे nurse क्या करते हैं, जितने भी in patients हैं, जो admitted हैं, उनकी देखरे करती है, उनकी care-taker करती है, चीक है, तो nursing station पे ही क्या होते है, pharmacist का काम नहीं होता है, कि वो क्या करे, pharmacist, जो वहां पे in patient है, जो patient admitted है, pharmacist उनको दवाई दे, तो वो क्या करते हैं, नर्सिंग स्टेशन पर जितनी भी requirement होती है दवाई की, वो वहाँ पर उनको provide कराते हैं, department wise, और उसके बाद नर्स क्या करती हैं, पेसेंट्स को देती हैं, तो ये एक procedure जलता है, तो आपका जो pharmacy होना चाहिए, हॉस्पिटल्स में, व नर्सिंग स्टेशन पर एफ़ डिपार्टमेंट में पहुंचा सके, एक इसमें ये है कि mainly, जो outpatient department होते हैं, जिनको हम OPD भी बोलते हैं, जिनका जो admitted patient नहीं होते हैं, वो क्या करते हैं, सिर्फ doctor को prescription लिखाते हैं, उसके बाद वो pharmacy पे जाके अपना दवाई ले लेते हैं, तो ये भी क्या है, ये भी कहा होना चाहिए, mainly जो hospitals होना चाहिए, ओपेडी वालों के लिए, ये hospitals के nearby होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि hospital तो क्या है, कहीं और हैं और उसके बहुत दूर जाके, ओपेडी वालों के लिए ये pharmacy है, तो जो ओपेडी वालों के लिए pharmacy होती है, वो hospital के नियरबाई होना चाहिए ठीक है उसके बाद में ली जितने भी हमारे यह है ले आउट ओफ फ्लोर फार्मसीज है ठीक है इसमें में ली क्या होना चाहिए जादा से जादा वहां पर फार्मसीस इंकल्यूड होना चाहिए ठीक है और मेटेरियल वहां पर होना चाहिए ऐसा कर दो आपको इसमें क्या है कि अगर आप फार्मसी ओपन कर रहे हो हॉस्पिटल में तो ऐसा नहीं है कि किसी पेसेंट को मैडिसेंज की जरुरत थी और उसे प्रॉपर टाइम पे मैडिसेंज नहीं मिली या फिर वहां पे कोई फार्मसिस्ट अवलेबल नहीं था तो आपको एक ऐसा continuous flow बनाना है जिसमें फार्मसिस्ट भी रहे और जिसमें प्रॉपर मैडिसेंज भी रहे तो जब भी किसी पेसेंट को अगर ज़रुरत पड़ती है मैडिसेंज की तो वो प्रॉपर तरीके से उसे मिंटेन कर सके लोकेशन के बाद नेक्स हमारा आते है ले आउट ओ hospital pharmacy देखी वैसे तो यह जो सारी चीजे होते हैं यह PCI के according होती है यानि कि PCI के phenomenon में जितना भी ले आउट लिखा है उसी के according आप pharmacy बना सकते हैं ठीके तो वही हमें यहाँ पर बात करनी है तो जो design और construction होता है hospital pharmacy का वो ऐसा होना चाहिए जो जितने भी उसके functionality है वो consider हो medicines को medicines provide कर सके तो यानि कि जो layout होता है जो design होते है जो construction होते है hospital pharmacy का वो उसके function के उपर consider करता है second इसमें है जो location होता है जो size होता है ठीके वो mainly क्या होना चाहिए personal होना चाहिए personal support के according होना चाहिए inventory moment यानि की inventory moment का मतलब होता है कि आपके उसमें क्या चीजे रखी है कौनसी medicines रखनी है ठीके कौनसी medicines गई है परचेज हुई है issue हुई है कौनसी medicines receive हुई है वो सारी चीजे आपको maintain करके चलना है ठीके work process और activities को maintain करके चलना है उसके बाद जितना भी storage होता है जितना भी equipment होते है वो mainly fixed होते है documents को store करके रखना है ठीके bulk supplies जितनी भी medicines कभी कभी क्या ह煌 क्यों के तो आपके पास इतु पैस होना चाहिए, आपके मेडिकल इस्ट्वर में कि वो सारी कि सारी सप्ला आ जाएं, थिक के पॉर्टेबल मेडिकल गैस सिलिंडर सहने चाहिये, एक जगह से दूसरी जगह जिसे आप ले जा सकें यानि कि इतना space इतना layout आपके पास होना चाहिए जो medicines है उनको बिलकुल functionality तरीके से आप उनको रख सकें ऐसा नहीं है कि आपने एक medicines के ऊपर medicines को ऐसे ही डाल रखा है कहीं पे injections ऐसे ही पड़े हुए तो एक proper space हमें चाहिए होता है छेके कितना space PCI के according होता है यह मैं आपको आगे वाली slide में जब हम proper layout पढ़ेंगे hospital pharmacy का उसमें मैं आपको बताऊंगी यहापे आपको जो शोर है यह है हमारा medical story याने की hospital pharmacy का layout ठीके layout का मतलब होता क्या है कि आप अगर hospital pharmacy open करते हैं तो आपको किस टाइप से medicines को रखना चाहिए किस टाइब से करना चाहिए क्योंकि देखे pharmacy जो हो patients के सामने comfort feel हो कि आपने जैसे ही patient आया आपने उसको फटफट से अपनी जो भी उसको दवाई चाहिए थी वो आपने उसको दे दी तो इसमें मिली होता क्या है कि जो भी हम hospital pharmacy open करते हैं तो हम लोग inventory control techniques यूज करते हैं किसी भी medicines को adjust करने के लिए आगे वाले chapters में आप लोग पढ़ेंगे कि inventory control होता क्या है लेकिन एक basic अगर मैं आपको बताओं तो inventory control का मतलब होते हैं जब हम drug को adjust करते हैं drug को identify करने के लिए easily identify करने के लिए जो भी हम techniques अपनाते हैं वो हम क्या किस क्या बोलते inventory control बोलते हैं जैसे कि medicines को alphabetically arrange कर देना जिसकी वज़े से आपको easy होगा उसको search करने में या फिर portion wise आप arrange कर दो कि यहां पर oral medicines है यहां पर क्या है syrup है यहां पर क्या है injectable drugs है तो हम उस तरीके से भी use कर सकते हैं तो जो layout होता है वो आपका दो type से यहां पर show किया गया है तो first इसमें होता है incoming storage incoming storage का मतलब होता है जहां से material जहां से drugs आती है जो extra drugs होत infusion solution, infusion solution क्या होते है जैसे drip हो गई, glucose की bottle वगएर हो गई वह सब आप एक अलग से portion में रख सकते हो राफिजरेटर होना बहुत नैसे सरी है क्योंकि कुछ ऐसे medicines होती है जो हमारा जिनको क्या चाहिए एक cool place चाहिए अपने आपको store करने के लिए तो राफिजरेटर मस्ट हो मिसी में एक राफिजरेटर होना compulsory है यह PCI के according भी है चीक है injectable drug injectable drug का मतलब होते हैं जैसे जितनी भी हमारी injectable drug होते हैं IV के through, IM के through, चीक है SC के through जितनी भी होते हैं वो आप एक अलग portion में रख सकते हैं उसके बाद super fines होते हैं, super fines कौन से होते हैं जैसे कि नार्कोटिक ड् आपको जादा से जादा क्या करना है अपनी awareness में रखना है आपको पता होना चाहिए आप उसके लिए aware होने चाहिए चीक है external use यानि कि जो भी हमारी external use के लिए होती है वो आप एक अलग से portion में रखोगे यहापे आप material रख सकते हैं चीक है जितने भी यह क्या है यह portion बना यह हैं आप इसमें कोई भी material रख सकते हो material मतलब यहाँ पे आप कोई भी medicines रख सकते हो यानि कि आपको जो layout बनाने वो portion wise इसमें शो किया गया है oral drug का अलग से portion आप कर सकते हो alphabetically arrange कर सकते हो चीक है बहुत सारे techniques होती है उसके बाद हम brand name के according भी store कर सकते हैं अपनी pharmacy में medicines को क् layout का सिर्फ यह purpose था कि आपको easily तरीके से identify हो जाए कि कौन सी medicines कहां पे रखी है क्योंकि जब patients आता है तो आप उसको फटा-फट से वो medicines दे दो जो उनको चाहिए जो उनके लिए need है इस बस यही purpose होते है हमारा layout का यहाँ पे आप decks लगा सकते हो यहाँ पी आपका क्या है working area ह अलग-अलग portion है अलग-अलग medicines के उसके बाद stories for empty box जो box खाली हो जाते हैं आप उसको store कर यहाँ पे क्या कर सकते हो store कर सकते हो और store करने के बाद फिर उसको बाहर जितने भी खाली boxes होते हो उनको बाहर निकाल सकते हो उसके बाद second layout भी आप use कर सकते हो ज़रूरी नहीं है कि आपको यही वाला layout यूज़ करना है second layout में हमारा क्या होता है incoming storage हो सकता है फिर राफिजरेटर हो सकता है superfans हो सकते हैं external use हो सकते है oral drugs हो सकते हैं तो यह क्या है इस type का भी आप layout यूज़ कर सकते हो working area, dex, infusion solution, injectable drug जो भी है वो भी आप portion wise बना सकते हो उसके बाद outgoing storage आप अ एक होगा incoming एक होगा outgoing क्योंकि जो चीज जहां से आये की वो वहां से जाएगी बिल्कुल भी नहीं जाने के लिए दूसरा क्या होगा आपका purpose होगा दूसरा way होगा तो जो आ रही है जो store है आप उनको store रखिए जब उनको utilize करना है utilize कीज़े जब वो utilize हो जाए तो जो खाली देखा जाए देखें यह सारी चीजे PCI के according ही होते है PCI ने साब साब बोला है कि आपके medical store में refrigerator होना चाहिए आपके medical store में एक system होना चाहिए ठीक है PC होना चाहिए अपना तो यह PCI के according है अगर PCI के according देखा जाए तो जो हमारा area होता है कि pharmacy का वो कितना होना चाहिए 10 work meter होन जी तो मतलब basic basic कुछ rule regulations है जो आपका क्या है कि mainly PCI के according है पर जो settlement होता है जैसे कि मैंने अभी बताया inventory control आप यूज कर सकते जो medicines का arrangement हो सकते वो आप अपने according कर सकते जैसे भी आपको easy feel होता है जैसे भी आपको जल्दी identify हो जाए तो यहां पे यह जो particular slide है इसमें मैंने आप को जुस्त बताए कि कैसे आप अपने pharmacy में क्या कर सकते हो drugs का arrangement कर सकते हो जिसको आपको identify करने में easy हो next हमारा आते professional responsibilities of hospital pharmacist देखे जैसे doctor के लिए responsibilities होते हैं अपने patients के लिए वैसे ही pharmacist के लिए भी क्या होते responsibilities होती है in key responsibilities होती हैं अपने patients के लिए तो first इसमें आता है medicine management, medicine management यानि कि medicines को manage करना, manage करने का मतलब यहाँ पर है कि आप अपने patients को बताएंगे कि आपको यह medicines कब लेनी है, ठीक है, कौन सी route से आप उसको देंगे, वो सारी चीज़े आप क्या करते हैं, medicine management में बताते हैं, तो जब कोई patients आता है, आपके पास prescription लेके, तो आप उसको वो सारी की सारी details बताते हैं, ठीक है, तो जो hospital pharmacist होते हैं, वो क्या करते हैं, medication को क्या करते हैं, select करते हैं, जो भी उनके patients के लिए सबसे जादा best suitable रहती है, ठीक है, decision जो होना चाहिए, timely होना चाहिए, ऐसा नहीं है, कि patients आपके पास आया, आपने उसके बाद कोई और medicines से दे दियो, इसके बाद आप सोच रहे हैं, कि नहीं, मुझे ये वाली नहीं, दूसरी medicines से देनी चाहिए, तो जो decision होना चाहिए, आपका, वो timely होना चाहिए, efficient manner से होना चाहिए, ठीक है, उतना ही significant required होना चाहिए, जो doctors के through input आया है, ठीक है, nurses के through input आया, या फिर किसी other healthcare professional के through input आया, यानि कि prescription के उपर dependable होना चाहिए, prescription के according ही, आप उनको medicines दोगे, ठीक है, उसके बाद कितने manners में देना है, कितनी efficient manners में देना है, वो सारी के सारी चीज़े, जितना भी होता है, वो doctor, nurse, या फिर किसी healthcare professional के उपर dependable होता है, आपको जो बताना है, आपको अ medicines उनको किस-किस according लेना है, ये आपकी responsibility है, ये किस में आता है, medicine management में ही आता है, उसके बाद, जो भी hospital pharmacist है, उनकी responsibility है, कि वो medicine से related, जितनी भी information है, like effect, like time, like route, वो सारी की सारी चीज़े, अपने patients को बताएं, जो भी counseling के थूँ, जो भी doctors के थूँ, जो भी prescription किया गया है, जितनी भी medicines उसमें लिखी हुई है, आप उनको one by one patients को आपको बताएंगे, कि किस type से आपको drug लेनी है, किस type से ये effect करेगी, इसका effect क्या होगा, छीके, आपको proper कौन से route से इसको लेना है, तो ये भी hospital pharmacist की responsibility होती है, छीके, next उसमें है, जो role है pharmacist का, वो ये है कि आपको बत इंजिक्शन होगा, तो IV के थू होगा, छीके, oral route से लेना है, छीके, आपको किस route से इसको administer करना है, कितनी dose में लेना है, वो भी आप बताएंगे, कि आपको ये proper कितनी dose में लेना है, छीके, वो सारी के सारी चीजे किसकी responsibility होती है, pharmacist की responsibility होती है, next, second, जो responsibility आती है, वह है source of information, जो patients के लिए source of information होते है, drugs के related, वो pharmacist होता है, उनको अगर कोई भी queries होती है, तो वो आप से पूछ सकते है, आपके responsibility है, कि आप उसको proper तरीके से advice करें, proper तरीके से उसको, जितनी भी उसकी queries है, उसको solve करें, जितने भी उसके questions है, उनका answer दे, चीके, चाहे वो route से related है, च है, उसके particular किस moment में आपको drug लेनी है, उससे related है, तो जितने भी पेसेंट के questions रहते हैं, आपके responsibility है कि आप उनको solve करें, चीके, तो hospital pharmacist, एक तो सबसे पहली बात तो यह क्या होते है, great source होता है, advice for patient, यानि कि patients को advice करने के लिए एक अच्छा source होता है, चीके, second बात है कि आप को बताना है, आपका काम है, यह आपकी responsibility है, कि जितना भी drug से related information है, आप वो सारी की सारी अपने patients को बताएं, जब आप medicines देते हैं उसे, ठीके, उसका safe combination medicines का, ठीके, solution का, अगर कोई solution आप दे रहे हैं, तो उसका safe combination आपको बताना है, क्योंकि देखे, कुछ ऐसी medicines होती है, ज जो milk वेगेरा के साथ जादा prefer की जाती है, तो वो सारी की सारी चीज़े आपको उसमें बतानी है, ठीके, जिससे कि patients को कोई आगे जाके problem ना हो, ठीके, आगे अगर कोई दिक्कत होती है, तो वो आपसे concern करें, एक होता है ना कि हमें comfort zone feel कराना है, patients को hesitate ना हो, आपसे पूछ पूछता हुआ है कि मुझे पूछना चाहिए या नहीं पूछना चाहिए, तो जितना भी combination, safe combinations होता है, आपको बताना है, कुछ ऐसी medicines भी होती है, जो हम, हमें क्या है कि खाने से गंटे पहले लेनी है, वो सारी की सारी चीज़े आपको उसमें बतानी है, जिससे कि उनका ज इसमें आता है, जो hospital pharmacist होते हैं, उनका information होना चाहिए, उनकी के potential side effect की, वो भी आप अपने patients को बता सकते हैं, कि अगर कोई side effect शो होता है, उसके बाद mainly होता है कि जितने भी हमारी medicines है, उनकी compatibility कितनी है, जिके किस टाइप से वो काम करेगी, वो सारी की सारी information आपके पास होना चाहिए, उसके बाद next जिसमें है, आप medicines का effect आपके patients को हुआ है या नहीं हुआ है, यह चीज़ आप monitor करेंगे, जो हमारा schedule में भी आता है, जब हमारा क्या होता है, कि अगर कोई patients है, medicines लेके जा रहा है, तो आपका काम है, आपकी responsibility है कि आप पूछें कि आपको कोई effect, कोई side effect, कोई adverse effect तो नहीं show हुआ है, कितना effect show हुआ है, वो सारी की सारी चीज़े आप monitor करेंगे during the treatment, ठीक है, उसके बाद आपको ensure करना है कि जो effect, जो medicines दी है, उनका कोई effect सही से हो भी रहा है positively, वो safe है आपके patients के लिए, ठीक है, जो भी user है, जो भी medicines use कर रहे हैं, उनके लिए safe ह या फिर otherwise, वो उनको कोई effect show नहीं कर रही है, तो अगर आपको लगता है कि उनको कोई effect show नहीं कर रही है, तो उसके बाद आप उनको, उनके उपर क्या करें, action करें, या तो आप अपने doctors को बोले concern करें, doctor prescription change करें, ठीक है, जितना भी monitoring है, वो आप अपने doctor, आप अपने patients के through short out करें, तो ये भी क्या है, ये भी pharmacist का काम है, कि जितना भी information है, drug से related, वो आप उनको provide करें, next to third, इसमें responsibilities में आता है, monitoring drug chart, ठीक है, name से define हो रहा है, कि जो patients को drug chart दिया जाता है, आपकी responsibility है, कि आप उसको monitor करें, कि जो drug आपको, आपके patients को दी गई है, वो proper chart के according proper timely उसको या नहीं दी जारी है, ठीक है, तो ये सारी responsibility किसकी होती है, pharmacist की होती है, तो start कर लेते हैं, first point में क्या है, कि जो hospital pharmacist होते हैं, ठीक है, तो वो क्या करें, अपना जो उनका staff member है, member जो है staff में physicians हो गए, nurse हो गए, dietitians हो गए, ठीक है, या फिर कोई other informative source हो गए, तो उनके साथ वो क्या करें, closely work करें, जिससे की आपको पता चल सकें, आप understand हो सकें, आप अपनी patients के लिए clear हो सकें कि आपके patients को जो medicines है, वो proper तरीके से दी जारी है, या फिर नहीं दी जारी है, second इसमें आता है कि जो drug chart provide किया जाता है, ये क्या होता है, एक vital source होता है, information का, drug chart का मतलब या पर क्या है, कि कौन सी दवाई किस रूट से लेनी है, किस time patients को लेनी है, ठीके, तो ये क्या होता है, vital source होता है, information का, किसी भी pharmacist के लिए, उनको पता चल जाते कि कौन सी medicines कहां पर लेनी है, तो वो क्या करें, जो भी हमारे जितना भी patients हैं, उनके साथ communication करें, hospital pharmacist और जो other member है hospitals के, like physicians, nurse, dietitians, medical staff, उनके साथ communication करें, किस method से, जो medicines है, वो use की जाएंगी, किस medicines को कौन सी time पर देना है, ये सारी की सारी चीज़े ensure कर लें, ठीके, hospital pharmacist, जो भी ये chart है, जो भी drug chart बनाया है, patients के लिए, उनको monitor करें, ठीके, ensure करें कि उस patients को proper time पर correct medication मिल भी रही है, या नहीं, और इसमें correct time भी mention होता है, यानि कि इसमें आपका काम है कि आप ये ensure कर लें कि आपका जो patients है, उसको correct medicines, correct time पर मिली है या नहीं, उसके बाद फिर next उसमें आता है, जितना भी हमारे medications होती है, जिके जितने भी हमारे patients को medicines required होती है, चाए वो आपकर tablet हो, चाहिए injection हो, चाहिए ointment हो, चाहिए inhaler हो, ठीके उनके बारे में आपको proper knowledge होना जरूरी है, ठीके जो भी आपके patients को दवाई दी जा रही है, जाए वो किसी भी root की है, उनकी सारी information आपको होना जरूरी है, ठीके आपको पता होना चाहिए कि कौन सी medicines कैसे, कब और कौन से रूट से ली जा रही है देनी है ठीक है आगे चलके पेसेंट्स को ये सारी की सारी चीजे आपके और आपके medical staff के बीच में communicated होना चाहिए next responsibility में आता है discharging patient याने कि ऐसे patients जो hospital में admit थी और उसके बाद वो क्या हो रहे है ठीज आप न जब उनकी जो disease है वो ठीक हो जा रहे है तो वो discharge हो रहे हैं तो उस condition में क्या होता है pharmacist का role क्या होता है उनकी responsibility क्या होता है उसकी हम आज इसमें बात करने वाले हैं तो discharging patient is another important role for of pharmacist, hospital pharmacist और ये किस में आता है professional responsibilities में आता है कि जब भी कोई patients discharge होता है तो hospital pharmacist के duty है कि वो अपने patients को track करें ठीक है track करने का मतलब यह है कि जैसे ही वो discharge होते तो उनके एक discharge summary बनाए medicine से related उन्होंने कौनसी medicines ली थी कब ली थी आगे कौनसी medicines उनको लेनी है अगर कोई medicines ऐसी है जिसको हटाना है तो remove करना है तो remove करें तो यानि कि पूरे discharge summary hospital pharmacist के पास होनी चाहिए अपने patients की और discharge summary कब बनेगी जब आप अपने patients को क्या करोगे track करोगे उसकी medicines को क्या करोगे उसकी medicines को view करोगे कौनसी medicines को देखोगे कि कौनसी medicines कब ली गई है कौनसी medicines आगे हटाना है कौनसी medicines जो physicians है उन्होंने हटाने के लिए बोली है कौनसी medicines आगे उनको देनी है यह सारी चीजे हम लोग इसमें करते हैं उसके बाद pharmacist जो होते हैं उनको उनकी एक another responsibility होती है duty charge वो ensure कर ले medication prescription को एक बार match कर ले जो physicians ने जो doctors ने prescription लिखा है उसी के according medicines है या नहीं और उसके बाद एक discharge summary maintain कर सकते हैं दोस्त थोर इसमें आता है कि उनके responsibility होती है कि जितनी भी medicines correct medicines है या नहीं है जो doctor के थूँ दी गई है prescription उनके according है या नहीं है किस type से उनको dispense करना है किस type से correct medicines उनको लेनी है correct medicines है या फिर कोई other medicines तो नहीं है क्योंकि जब discharge होता है कोई पेसेंट तो कुछ medicines add की जाती है जबकि कुछ medicines को remove किया जाता है कि अब आपको इनकी need नहीं है तो pharmacist की responsibility बनते है कि वो उनके dispensing की conditions को बताए यानि कि किस according उनको maintain करना है किस according आगे उनको forward करना है और कोई गलत medicines तो उनके पास जा नहीं रही है यह उसमें क्या होता है maintain करना होता है तो जो last stage रह जाता है यह last stage है discharging patients का और responsibility जो होती है वो pharmacist के discharging patients के साथ भी होती है next जिसमें आते qualification and experience required यानि कि pharmacist बनने के लिए क्या-क्या qualification की जरुरत होती है और कितना experience required होता है तो जो hospital pharmacy का जो head होता है उसके लिए आपको at least m-pharma pharmacology होना जरुरी है clinical pharmacist के लिए at least आपको master degree in clinical pharmacology में होना जरुरी है quality control in charge के लिए आपके पास m-pharma pharmaceutical chemistry से होना जरुरी है assistant के लिए आपको at least b-pharma और d-pharma होना जरुरी है hospital pharmacist अगर आपको अपनी skill को improve करना है जितने भी हमारे pharmacist होते है तो उनको क्या है rotational regular rotational based अपना क्या करना पड़ेगा duty करना पड़ेगा rotational का मतलब क्या है कि एक department से दूसरे department दूसरे department से तीसरे department तो इससे क्या होते है कि हमें हमारी जो skill है वो improve होती है जो knowledge है वो improve होती है rotation hospitals pharmacist के लिए क्यों beneficial है क्योंकि ये different department में operate करते हैं जिसकी वज़े से एक proper set amount of time यानि कि ऐसा नहीं है कि permanent होगा लेकिन एक time के recording होते हैं जिसमें बहुत सारे shift pattern भी यूज किया जाते हैं morning, evening, night ये सारे shift यूज की जाती है rotational duty में जिसकी वज़े से क्या होते है pharmacist की skills जो होती है वो develop होती है जैसे कि department wise कैसे होते हैं जैसे कि कभी clinical ward में duty लगा दिये कभी medicine information के लिए duty लगा दिये तो वो सारी कि सारी चीज़े क्या किस में आती है rotation duty में आती है उसके बाद working these rotation allow a hospital pharmacist जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि mainly होता है कि अगर किसी भी pharmacist को हम rotational duty में allow करते हैं तो उससे क्या होते है कि जो hospital pharmacist होता है उसको अपनी skill को develop करने का chance मिलता है knowledge को gain करने का chance मिलता है knowledge को improve करने का chance मिलता है तो ये उनके लिए क्या है एक benefit option है next हमारा आते job specification यानि कि pharmacy field से अगर कोई बिलोंग करते है तो उसके लिए कौन-कौन सी job applicable है ठीके तो यहाँ पे कुछ job specify की गई है कि कौन-कौन सी job के लिए आप apply कर सकते हैं अगर आप B farmer, D farmer या M farmer से बिलोंग करते हैं तो ठीके तो यहाँ पे क्या है? sales marketing के लिए apply कर सकते हैं, research development के लिए apply कर सकते हैं, QAQC के लिए apply कर सकते हैं, production के लिए apply कर सकते हैं, जहाँ पे medicines बनती हैं, drug inspector के लिए apply कर सकते हैं, लेकिन आपको उसके लिए कुछ time का आपको क्या चाहिएगा, industry का experience चाहिए होते हैं, hospital pharmacist में के लिए apply कर सकते हैं, analytical chemist के लिए apply कर सकते हैं, drug therapist के लिए apply कर सकते हैं, quality control manager के लिए apply कर सकते हैं, और medical store आप अपना open कर सकते हैं नेक्स्ट हमारा आते है, workload requirement and inter-professional relationship यानि की, pharmacist के पास कितना workload की जरुरत होती है, कितना required होता है, और उनका जो relationship होता है, वो professionals जो महाँ पे काम करते हैं, उनके साथ कैसा होना जी, जी के तो जो pharmacist होते हैं, वो multitask करते हैं, कैसे करते हैं, एक बार देख लेते हैं, जो pharmacist होत प्रिस्क्रिप्शन सजेशन रिपोर्ट यानि के जो भी prescription doctor के थूरू आया है, उसको suggest करना होता है, उसके according उनको report maintain करनी होती है, second इसमें है dispensing error report, तो dispensing error report, यानि के अगर कोई कुछ error आ जाते है dispensing के time, तो उसके क्या करना है, उनको report maintain करनी है, अब अगर prescription suggestion report की बात की जा ठीक होस्पिटल electronic reporting system का क्या मतलब होता है, कि आप उस चीज को system में maintain करें, ठीक है, अगर कोई भी prescription का suggestion आपको है, तो आपको जो report बनानी है, वो electronic reporting system में बनानी है, dispensing error report अगर किसी के साथ होता है, तो फिर वहाँ पे क्या करते है, two senior pharmacists determine the report quality and accuracy, यानि कि दो pharmacists आपस में मिलक जो dispensing में या जो भी report में कुछ भी error आया है, उसकी quality और accuracy को determine करते हैं, ठीक है, hospital electronic reporting system के बाद फिर क्या होता है, regulate education by summarized report, यानि कि report बनने के बाद, उसके बाद क्या होगा, जो भी regular education होगा, उसको क्या किया जाएगा, summarized किया जाएगा, with the help of report, ठीक है, तो वो कहां पे जाए जाएगा, वो research development में सारी चीज़े चली जाती है, उसके बाद फिर वो किसके पास जाती है, clinical doctors के पास जाती है, DR और RX के पास चली जाती है, यानि कि pharmacist के पास चली जाती है, तो ये क्या है, pharmacist है, जो अपना multitask करते हैं, एक side से उनको क्या करना रहता है, pharmacist को prescription suggestion report भी बनानी होती है, reporting electronic, electronic report system में maintain करना होता है, उसके बाद regular education के लिए summarized करना होता है, उसके बाद DR और RX के पास भीजना होता है, दूसरी बात, अगर dispensing error कुछ होता है, तो उसको क्या करेंगे, जो pharmacist आपस में मिलके, उसकी report के accuracy quality को check करेंगे, उसके बाद उसको modify करेंगे, work system में, चीक लिए, तो यह क्या है, यह workload होता है, फार्मसिस्ट के लिए, और यह क्या होता है, इसके पता चलता है, कि वो अपना inter-professional relationship उनका कैसे होता है, यानि कि doctors के साथ कैसा होता है, नर्स के साथ कैसा होता है, या फिर other medical staff के साथ उनका relationship कैसे होता है, next हमारा होता है, good pharmacy practice in hospital, यानि क GPP, तो good pharmacy practice name से define हो रहा है कि आगर आप फार्मसिस्ट है तो आपको अपने medicine से related proper knowledge होनी चाहिए, अगर आपको proper knowledge नहीं है तो आप दूसरे की health के साथ आप play नहीं कर सकते हैं, नहीं खेल सकते हैं अगर आपको medicine से related information नहीं है, तो good pharmacy practice का जो motive था वो यही था कि pharmacist को proper तरीके से knowledge होनी चाहिए, proper तरीके से हर medicines के बारे में पता होने चाहिए, जो वो patients को provide करते हैं, चीके, तो जो good pharmacy practice है, इसका जो main motive है, objective है, वो है pharmacy को, pharmacy के profession को improve करना, जितने भी इसमें pharmacist include है, उनकी knowledge को improve करना, उनकी skill को improve करना, क्योंकि यह क्या है, बहुत ही जादा sensitive profession है, जिसमें हम दूसरे की health से regarding कुछ भी medicines हम देते हैं, चीके, तो जो भी अगर आपको नहीं पता है, तो सबसे पहले आप उसके लिए practice करें, तब उसके बाद आप किसी भी patients के पे medicines apply कर सकते हैं, तो जो good pharmacy practice का जो motive था, वो यही था, कि जो patients है, चीके, वो क्या हो, do no harm, harm का मतल बिल्कुल भी harm ना हो, ठीके, और जो outcome निकले medicines देने के बाद, वो अच्छा therapeutic outcome निकले, ठीके, जादा से जादा outcome निकले, उसके बाद जो GPP है, यानि कि good pharmacy practice है, वो mainly क्या है, particular un pharmacist के लिए है, जो क्या करते हैं, patients को services provide करते हैं, ठीके, तो अच्छी से अच्छी service provide करें, यह GPP का aim था, motive था, ठीके, और evidence-based care हो, यानि कि ऐसा नहीं है कि आप, आपने बोल दिया कि नहीं, मैंने उसके care, patients के care के, मैंने उसको यह medicines दिये, लेकिन उसमें कोई असर show नहीं हुआ है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, जो भी आप care करते हैं, वो evidence-based हो, ठीके, यह क्या है, essential factor है, तो pharmacist को support करने के लिए, और pharmacist की practice कराने के लिए ही good pharmacy practice आया था, जिसमें stabilized हुआ था, जिसमें हमारा जो था, national framework भी काम करता था, क्यों करता था, क्यों कि उसको क्या है pharmacy को, जो pharmacist थे, उनको improve करना था, pharmacy को develop करना था, तो यहाँ पर क्या हुआ good pharmacy practice को improve करने के लिए कुछ quality standards का use किया गया, कुछ guidelines का use किया गया, जो आप आगे अभी पढ़ोगे, कुछ national frames use किया गया, जैसे guidelines होती है, क्योंकि अगर guidelines ना होती तो definitely इसी बात है, आज के time में कोई भी, किसी को भी medicines दे सकता था, भीना किसी knowledge के, तो जो हमारा government का, जो हमारी guidelines का, जो main aim था, वो था हमारा अच्छा से अच्छे pharmacy को improve कर सकते, ठीक है, तो इसमें mainly क्या होता था, good pharmacy practice में हमारा mainly क्या आता है, कि हम कैसे patients को अच्छे से improve कर सके, कैसे therapeutic जो outcome है, उसको अच्छे से maintain कर सके, क्योंकि therapeutic outcome जितना जल्दी होगा, उतन हमारे लिए benefit होगा, उतना जो patients से उसके लिए benefits होगा, तो जो good pharmacy practice का main aim था, वो यही था, कि इसमें किसी की भी health के साथ खेला ना जाए, कि सबकी health को एक proper, क्या है, proper way में रखा जाए, ठीक है, आप ऐसा नहीं है, कि किसी को भी बोल देते हो, कि नहीं मुझे इसको पहले medicines द आता है, next हमारा आता है, hospital pharmacy standard, FIP, basal treatment and AHSP, ठीक है, तो देखे, होता है, mainly, जो हमारा purpose था, वो था good pharmacy practice, यानि कि pharmacy practice को अच्छे से अच्छा करें, जिससे की patients को एक अच्छा environment और जल्दी से जल्दी improve मिल सके, mainly होता क्या था, starting में, जो हम लोग animals पे practicals करते थे, तो कभी-कभ होता था, animals पे भी death हो जाती थी, हर चाहिए वो doctor है, चाहिए वो pharmacist है, उसके लिए कुछ standards, कुछ rule regulations हमेशे रहते हैं, तो main purpose हमारा यही होता है, कि हमें अगर काम करना है as a pharmacist, तो हमें rule regulation में ही काम करना पड़ेगा, क्योंकि देखे, medical field जो होता है, वो ऐसा field है, जिसमें हम किसी है कि health के साथ experiment करते हैं, ठीक है, तो कहीं ऐसा ना हो कि आपके experiment के चक्कर में, क्या हो जाए, patients की हालत खराब हो जाए, या फिर उसकी death हो जाए, तो mainly पहले क्या होता था, कि जब हम practicals करते थे animals पे, क्योंकि animals पे practical करना भी ज़रूरी है, क्योंकि जब भी कोई new drug launch होती है, तो सबसे पहले animals पे उसको use किया जाता है, experiment किया जाता है, ठीक है, उसके बाद उसका conclusion निकाला जाते है, जिसमें animals की क्या हो जाती थी, death हो जाती थी, देखें वो भी क्या है, एक animals है, animals में भी क्या होता है, जीवन होता है, तो उनकी health के साथ ना खेलते हुए, एक बनाई गई, जिसमें, क्योंकि दोनों ही चीजे ज़रूरी है, experiment भी ज़रूरी है, अगर हमें experiment नहीं करेंगे, तो new new medicines कैसे आएंगी, और हमें animals के health का भी देखना है, कि कोई ऐसे ही, बिना वजा ही, किसी की health के साथ ना खेले, ऐसा आपको proper, अगर आप animals के साथ कोई practical करते हो, तो experiment करते हो, तो आपको proper knowledge उसकी होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि आपको proper knowledge नहीं है, जिसकी सज़ा वो animals को भुगतनी पड़ी, और animals की death हो गई, इसी दिए एक community proper बनाई गई, जिसमें, अगर आप किसी animals पे experiment करते हैं, तो आपको, उनकी क्या है, आपको उनका authority लेनी करने के लिए, अच्छा बनाने के लिए, कुछ conferences हुई, जिसमें सारी चीजों को देखा गया, medicine से related, patient से related, prescription से related, distribution से related, सारी चीज़े, जितने भी चीज़े, जितने भी चीज़े, उनको सब देखा गया, तो जो FIP-based statement है, यह क्या है, यह भी एक conference launch हुई थी, तो conference के ओते, बहुत सारे members बैठते हैं, आपस में discussion करते हैं, उसके बाद कोई conclusion निकालते हैं, जिसको हमें follow करना होता है, जो pharmacist के through follow की जाती है, तो same ऐसे भी इसमें है, hospital pharmacy standards में, एक global conference रखी था, ठीक है, यह किसने host की थी, International Pharmaceutical Federation, इसलिए इसको FIP-based statement भी बोला जाते है, बेसल स्टेटमेंट क्यों बोला जाते है, क्योंकि FIP के थुरू जो conference हुई थी, और उसके बाद जो conclusion निकला, वो पूरा का पूरा statement आ जाता है, और जिसको pharmacist क्या करते हैं, applicable करते हैं, ठीक है, अगर pharmacist हैं, तो आपको उसको follow करना होगा, ठीक है, तो एक global conference हुई, hospital pharmacy के futures से related, International Pharmaceutical Federation ने इसको host किया, ठीक है, इसमें hospital pharmacy section as part of 68th annual congress के थुरू, International Pharmaceutical Federation के थुरू यह हुआ था, कब हुआ था, 30 और 31 अगस्त 2008 में हुआ था, ठीक है, total 348 hospital pharmacist में represent हुए, 98 देसों में, देसों के बीच यह हुई, आपस में बैटक हुई, ठीक है, उसके बाद जितना भी, जितना भी matter था, जितना भी, जितनी सारी चीजे थी, उसने पर सब पर discussion हुआ, successfully developed हुई, ठीक है, इनका जो main vision था, वो यही था, कि hospital pharmacy, hospital practice, pharmacy practice को कैसे improve किय जाए, ठीक है, उसको proper कैसे arrange किया जाए, ठीक है, किसी के साथ गलत वहवार ना हू, hospital pharmacy, यानि की good pharmacy में उसको कैसे convert किया जाए, यह सारी चीजों पर discussion हुआ, जो इसका main vision था, ठीक है, यह जो particular conference हुई, यह किसके थूँ हुई थी, FIP, FIP क्या है, International Pharmaceutical Federation के थूँ यह हुई थी जिसमें एक proper review literature prepare किया गया, six topics इसमें include थे, ठीक है, जिसमें सारे के सारे areas की medicines के बारे में, hospitals के बारे में cover किया गया, यानि कि इसमें किसी एक hospitals के बारे में बात नहीं किया, सभी के hospital और सभी medicines के बारे में बात की गई, ठीक है, जैसे कि procurement of medicines, preparation and distribution, prescription, administration medicines, उसके बाद monitoring of patient out, यानि कि इन topics पे इस conference में बात हुई, ठीक है, conclusion निकाला गया, statement आया, उसके बाद आज के time में हम उनको follow करते हैं, तो इसमें चीजे देखे गई, mention की गई, view किया गया, इनका main purpose जो था, वो यही था, कि patient से related भी था, medicine से related भी था, hospital से related भी था, यह सारी की सारी चीजे इस conference म निक्स्ट माना आते है, ASHP, जो कि हमारे health approval के लिए applicable होते है, और safety plan को बना के चलते है, patients के लिए, तो जो ASHP है, इसका क्या मतलब है, American Society of Hospital Pharmacists, ठीक है, यह सबसे पहले कव फर्म हुआ था, 21 August 1942 में यह फर्म हुआ था, ठीक है, इसका जो mainly, mainly किसके लिए काम करता था, American Society के ल फार्मसिस्ट के लिए यह organization शुरू हुआ था, ठीक है, हार्वे एक के witness के फर्स्ट चेर्मेन थे, आप इसको not down कर सकते हो, तो इसलिए क्या है, कि जो foreign countries होती है, उसमें फार्मसिस्ट की ज्यादा value होती है, आज compare to India, क्योंकि वहाँ पे उनके लिए अपनी एक खुद की society ह ठीक है, तो अगर उनको कोई बात भी रखनी है, तो वह पे अपनी बात रख सकते हैं, ठीक है, तो फिर इसमें क्या है, जो हमारा ASHP है, ठीक है, मेली जो यह क्या है, यह एक फार्मसिस्ट की voice है, यानि कि इसमें बहुत सारे फार्मसिस्ट हैं, तो definitely सी बात है, यह फार्मस में पेसिंट्स को केयर प्रोवाइड करते हैं, हाल्दी सिस्टम में काम करते हैं, अम्बूलिटरी क्लीनिक में काम करते हैं, या फिर किसी अगर हाल्थ केयर सेटिंग में काम करते हैं, यानि कि जो फार्मसिस्ट हैं, ठीक है, वो किसी भी फिल्ड में काम करते हैं, यह उनक जब इसमें pharmacist include हैं वो student pharmacist भी हो सकते हैं complete pharmacist भी हो सकते हैं या फिर pharmacy technicians भी हो सकते हैं चीके तो इतने member इसमें हैं उसके बाद इसका mission क्या है ASHP यहने के American Society of Hospital Pharmacy का जो mission है वो यही है कि pharmacist की help करना जिसे कि वो क्या कर सकें लोगों की जादा से जादा health outcome को अच्छा बना सकें optimal कर सकें चीके इंप्रूफ कर सकें चीके जितने भी ASHP के जितने भी member है उनका जो main mission रहता है वो रहता है सपोर्ट करने का जीके professional practice pharmacist to hospital को सपोर्ट करने का healthy system को सपोर्ट करने का care clinic को सपोर्ट करने का या फिर other जितना भी है चीके सारी की सारी जितनी भी medical activity है उनको support करने का इसका aim रहता है इसका जो mission है वो यही रहता है कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा फार्मसिस्ट है वो लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा help करें चीके इसलिए क्या है कि यह क्या करता है good pharmacy practice की सला देता है जिसमें आपको स production to NABH accreditation accreditation का मतलब होता है माननेता जीके जैसे suppose करो आप market से अगर कोई product खरीद के ले के आते हो और अगर वो ISI marks है तो आपको लगते कि इसकी quality अच्छी होगी और होती भी है जीके तो वो क्या है ISI माननेता प्राप्त है उसको ऐसी सेम जितने भी हमारे hospitals होते हैं और healthcare providers हो होते हैं अगर वो NABH approved हैं उनके पास NABH की माननेता है तो वो उनकी जो quality है वो अच्छी होती है ठीक है तो NABH की जो full form होती है वो है national accreditation board for hospitals mainly hospitals for healthcare providers के लिए होती है ठीक है इसमें क्या होती है उनकी quality का पता चलता है quality counseling of India याने की QCI यह mainly जो stabilized हुई थी ठीक है यह जो होल है यह जो stabilized हुआ था यह healthcare organization के लिए stabilized हुआ था उसको improve करने के लिए stabilized किया गया था ठीक है इस particular board में यानि की national accreditation board में क्या होते हैं बहुत सारे stakeholder support करते हैं stakeholder का मतलब क्या है जैसे कि industry हो गए industry में जो लोग काम करते consumers को support करते हैं government इसको support करती है जिसकी वज़े से यह अप economy तरीके से regulate कर सके अपने functions को regulate कर सके mainly इसका purpose क्या होता है जो patients होते हैं उनको respect के through treat किया जाए dignity के through treat किया जाए ठीक है यह इसका क्या होता है main purpose होता है all time ठीक है definitely सी बात है सभी जो जितने भी patients होते है वो respectful उनका treatment किया जाए respectful का मतलब यहां पे क्या होता है कि जैसे patients है तो पेसेंट्स जब हॉस्पिटल्स में जाते, तो वो क्या करते कि एक हाईजीन वहां पे होना चाहिए, प्रापर हैजीन का ध्यान हमें रखना है तो डेफिनेटली सी बात है कि उनके according हो वहां पे maintain होना चाहिए, उनके dignity, respect होना पे maintain होनी चाहिए. उसके बाद पेसेंट्स are involved in care planning and decision making ठीक है जो patients होते हैं वो क्या होना चाहिए उनकी जो care taker है वो पहले से pre-plan होना चाहिए decision making होना चाहिए patients are treated by qualified and trained staff definitely सी बात है अगर वाप पे patients आते हैं ठीक है तो उनका क्या है उनको qualified and trained staff ही उनको ठीक करें ऐसा नहीं है कि आपने किसी के भी हाथ में किसी भी patient को दे दिया उसके बाद feedback from patient is enough and complain if any our address यानि कि आपने देखा भी होगा कि सुझाव box लगे रहते हैं hospitals में या फिर complain box लगे रहते हैं कि अगर किसी patients को कोई complain है तो आप वहाँ पे वो letter डाल सकते हैं उसमें आपका ना mention नहीं होता है तो अगर ऐसा कोई patient से करता है तो आपका काम है जितने भी healthcare provider है कि उसको address करें और उसकी उनकी problem को solve करें उनकी complain को देखें ठीक है transparency in billing and availability of traffic list ठीक है transparency का क्या मतलब है यहाँ पे कि जो भी billing होती है वो बिल्कुल transparency होनी चाहिए ऐसा नहीं है कि आप एक patient से अलग ले रहे हो दूसरे patient से charge अलग ले रहे हो तो बिल्कुल transparency होनी चाहिए continuous monitoring of its services for improvement चीक है आपकी जो services है वो continuous monitor होना चाहिए patients की conditions और improve होना चाहिए उसके बाद commitment to prevent adverse event that में अकर अगर कोई adverse event अकर होता है तो आपका काम है कि आप उससे patients को बचाए नेक्स्टेस में आते है रॉल ओफ फार्मासिस्स तो सबसे पहले आते है review prescription review prescription का मतलब यहाँ पे क्या है कि सबसे पहले जो doctor prescription लिखते हैं आपको उसको review करने उसके बाद आपको patient को medicines देना है dispense prescription and non prescription medicines दोनों में रो Việt होता है फार्मासिस्ट का कितना डोज में देना है किस रूट से आपको देना है वो सारी की सारी चीजेस में मैंचिन होते है प्रोवाइड पेसेंट कांसलिंग एजुकेशन में फार्मासिस्ट का रॉल होता है क्योंकि जो भी पेसेंट की क्वेरीज होती है वो सारी की सारी मै एंटर रदूर्प्रेट्रेशप और लीडर्षिप में भी फॉॉस प्रॉफ में थीखा स्धेरील एंडिः सीखा एक मीमालिक भी मुक्रती एकषिप यज़ rijए एक फैर उतीं करों होता है घलक मीनटीं मीनिटी और काई'S जितना भी ड्रग से रिलेटेड जितना भी मैडिसन से रिलेटेड जितना जादे से जादा फार्मसिस्ट को नौलेज होगी उतना उसके लिए बेनिफित होगा नेक्स्ट और लास्ट में हम बात करने वाले कुछ इंपोर्टेंट कोष्षयों की जो कि इस टापिक से रिलेटेड हैं। जाएगा कि आपकी कितनी preparation हुई है इस chapter से और कितना आगे आपको जोरत है next class में हम बात करेंगे chapter number 2 की जिसमें हमें बात करनी है different committees in the hospital like pharmacy and therapeutic committee objective composition and functions hospital formulary definition procedure for development and use of hospital formulary infection control committee role of pharmacist in preventing antimicrobial resistance तो इस in topics के हम बात करेंगे next class में thank you for watching this video if you want to connect with us then join our telegram or whatsapp group link will be mentioned in description box thank you so much